नमस्कार, मैं हूँ ऋषिक और मैं अब आपको गुल्ली का गजब पिटारा की कहानियां सुनाता हूँ। पहले कहानी में गुल्ली के दादाजी का चश्मा टूट गया था और इसलिए वे अखबार पढ़ नहीं सके। उन्हें उदास देखकर गुल्ली ने उनकी सहायता करने की सोचा। वह जल्दी से अपना पिटारा लेकर आया। उसमें से एक मैग्नीफाइंग लेंस निकाला और दादाजी को दिया। दादाजी को सब कुछ बड़ा और बेहतर दिखाई देने लगा। दोनों इससे बहुत खुश हुए। दूसरी कहानी में वह मंगल चाचा की सहायता करता है। टन टनाटन, धड़ाम धूम। वह उसने पैकेट से तेल निकालकर बोतल में डालने के लिए एक बड़ी चौड़े मुंह वाली कीप अपने पिटारे से निकालकर देता है, जिससे मंगल चाचा की रसोई साफ रही। चाचा ने गुल्ली को शुक्रिया कहा। अंतिम कहानी में दादी माँ ऊनी टोपी की सिलाई करते समय सुई नीचे गिर गई थी, जिससे वह परेशान थी। गुल्ली ने उनकी भी मदद की। अपने पिटारे से एक चुंबक ले आया और झट से सुई ढूंढ निकाली। साथ ही बहुत सी खोई हुई लोहे की चीजें भी ढूंढ निकाली। इस प्रकार से गुल्ली ने अपनी चतुराई से सबकी सहायता की। इन कहानियों से मैंने सीखा कि बड़े बूढ़ों की मदद करना अच्छी बात है। उनकी मदद करने से वे खुश हो जाते हैं। हमें उनका मान रखना चाहिए। धन्यवाद।